BJP विकसित भारत संकल्प यात्रा शुरू कर रही है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस भी परिवर्तन यात्रा शुरू कर रही है और ये यात्रा सहारनपुर से शुरू होकर नैमिषारण्य में खत्म होगी। मेरे साथ मंत्री Anil Rajbhar जी, आप भी यात्रा शुरू कर रहे हैं, विकसित भारत संकल्प यात्रा, गांव-गांव तक योजना योजनाओं को पहुंचाना, केंद्र सरकार की जो भी योजना उनको अवगत कराना। इधर ये संकल्प यात्रा शुरू कर रहे हैं, पांव पांव गांव गांव करके यात्रा शुरू करेंगे, डोर टू डोर कैंपेन करेंगे। कांग्रेस की नई रणनीति क्या, इससे क्या कांग्रेस का माहौल बदलेगा? या
देखिए, उनके कार्यक्रम कागजी होते हैं, वो कहने को कुछ कहें लेकिन जमीन पर कहीं उनका कोई संगठन नहीं है, ना ही कोई कार्यकर्ता उनके पास है। तो ये डोर टू डोर कैंपेनिंग किसके माध्यम से करने जा रहे हैं? और हम लोगों ने तो यात्रा शुरू कर दिया गांव-गांव, काशी की धरती से उसका प्रारंभ हमने कराया और निरंतर हम लोग उस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। बड़ा जन समर्थन हम लोगों को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश की सरकार और पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं की भी ड्यूटी उस पर लगाई जा रही है और ये हर गांव में ये यात्रा जाने वाली है। बहुत तेजी से ये कार्यक्रम आगे हम लोगों ने बढ़ा दिया है और ये कार्यक्रम इसलिए है कि हमारे सरकारी अधिकारी भी और हमारे पार्टी के पदाधिकारी और हमारे कार्यकर्ता साथी भी सरकार की योजनाओं का लाभ किसको मिला, कौन छूट गया, एक तरीके से सरकार जनता के दरवाजे पर खड़ा होकर उनका दुख तकलीफ जानने का प्रयास कर रही है और उनको तुरंत उनकी समस्या का समाधान भी करेंगे। कांग्रेस के पास कुछ बचा नहीं है, उत्तर प्रदेश में तो और भी कुछ नहीं है। उत्तर प्रदेश का उच्च सदन हमारा विधान परिषद कांग्रेस मुक्त हो गया है। विधानसभा में भी नाम लेने को एक विधायक सिर्फ बचा है। तो बेवजह उनको तवज्जो देना कोई ठीक नहीं है। हम लोग तो काम करने में भरोसा रखते हैं और निरंतर आप देखते होंगे कोई वक्त ऐसा नहीं जब दो चार कार्यक्रम साथ में न चल रहा हो।
आपने देखा होगा विपक्षी जो दल है उसने गठजोड़ में एक इंडिया गठबंधन बनाया। आप सपा के प्रमुख अखिलेश यादव कह रहे हैं मैं कप्तान हूं, मैं जिसको चाहूंगा उसको सीट दूंगा, अब यहाँ पर मेरी कप्तानी चलेगी। हालांकि जो चुनाव हारे हैं ठीक है, पर इससे गठबंधन हमारा और मजबूत होगा और पीडीए के जरिए जाएंगे।
पीडीए इनकी बात को बहुत अच्छी तरीके से समझ रहा है कि इनकी नीयत कहाँ है। अभी जाति जाति चिल्लाने वालों का हस्र अभी आपने देखा, और जहाँ तक कप्तान की बात है तो राहुल गांधी कहते हैं मैं कप्तान हूँ, अखिलेश जी कहते हैं मैं कप्तान हूँ, ममता बनर्जी कहते हैं कहते हैं कि बिना हमारे इंडिया गठबंधन हिल नहीं सकता। नीतीश कुमार खुद मुंह अब अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन के घूम रहे हैं और महाराष्ट्र वालों का अलग अपना है। साउथ इंडिया ने आप देखे ही किस तरह से सनातन पर हमला किया और कैसे भारत को उत्तर और दक्षिण में बांटने का प्रयास साउथ इंडिया में जो इंडिया गठबंधन के जो लोग हैं, राहुल गांधी के जो मित्र लोग हैं, किस तरह से भारत को क्षेत्र के नाम पर बांटने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं। इन सारी बातों को जनता बहुत अच्छी तरीके से देख रही है और समझ भी रही है और इसीलिए जनता बार-बार इन लोगों को सबक सिखा रही है। लेकिन ये सुधरने वाले नहीं हैं। जो नारा पार्टी ने दिया है कि अब की बार 400 पार, अच्छा है कि प्रतिपक्ष वाकओवर दे दे, इसी में उसका सम्मान है, नहीं तो और भी दुर्गति होना उनकी तय है।
एक चीज और है कि अभी आपने जाति जनगणना की बात करी, अब ओबीसी के बड़े नेता माने जाते हैं नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार की कुर्मी वोट बैंक में अच्छी खासी पैठ मानी जाती है। अब माना जा रहा है कि सपा के साथ मिलकर अगले महीने कई सारी प्रस्तावित रैलियां हैं और ये रैली वाराणसी के से होगी जो पीएम नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है, और इन रैलियों के जरिए कुर्मी वोट बैंक साधने के साथ साथ अखिलेश यादव को उस रैली के मंच पर लाएंगे और इसी मंच के जरिए लोकसभा का पंच भी देंगे, यानी जीत का आगाज भी करेंगे ऐसा कुछ रैली करने के साथ।
वो कुछ भी कर लें, बनारस में बहुत से लोग आए और चले गए, और नीतीश कुमार की स्वीकार्यता बिहार के बाहर कहाँ है? आप हमें एक जगह दिखा दीजिए। पहली बात, हाँ, नीतीश कुमार से बड़े-बड़े कुर्मी समाज के नेता हमारे पास उत्तर प्रदेश में ही हैं, देश में भी हैं। ये जो जाति का आलाप जाति जाति का ये लोग कर रहे हैं, ये सब कुछ से हार गए हैं, तो अब जाति के नाम पर गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं और पीडीए पीडीए का नारा दे रहे हैं। बहुत अच्छी तरीके से इनकी चार बार की सरकार उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने देखा है ना। नीतीश कुमार उतने लंबे समय से भाजपा के साथ गठबंधन में थे, तब उनको किसी बात की याद नहीं आई, और उनके तमाम साथी सरकार चला चुके हैं। सरकारों में उनका चरित्र क्या रहा है, सरकारों में उनका व्यवहार क्या रहा है, गरीबों के प्रति उनका न, उनकी नजरिया क्या रही है, ये किसी से छुपा है? किसी से छुपा नहीं है। इसलिए ना ही इंडिया गठबंधन की कहीं कोई जनता में स्वीकार्यता है, ना ही इन नेताओं की कहीं कोई स्वीकार्यता है। पूरे विश्वास के साथ उत्तर प्रदेश सहित देश का पिछड़ा, दलित, अति दलित, जनजाति के लोग पूरी चट्टान की तरह मोदी जी के साथ खड़े हैं और बहुत ऐतिहासिक सरकार इस बार के बनने जा रही है। पूरी दुनिया के इतिहास में ऐसा चुनाव नहीं हुआ होगा, वन साइडेड चुनाव होगा।
और बड़ा समर्थन, बड़ी सरकार पूज्य मोदी जी के नेतृत्व में इस बार बनेगी।
एक आखिरी सवाल, मदरसों में अभी जो विदेशी फंडिंग होती है उसकी जांच की गई है। एसआईटी ने ऐसा पाया है कि करीब डेढ़ सौ करोड़ का खुलासा हुआ है विदेशी फंडिंग का, वो भी खाड़ी देशों से आया। तो लगातार जो ये विदेशी फंडिंग का जो सिलसिला उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है और दूसरी ओर कि ये कि आगे भी कार्रवाई की जाएगी, माना जा रहा है कि ये रकम और बड़ी हो सकती है। इस कार्रवाई को कैसे देख रहे हैं?
बहुत जरूरी सवाल आपने किया है। निश्चित तौर पर ये जो मदरसों में फंड आ रहे हैं और इसका दुरुपयोग हो रहा है, भारत के खिलाफ उसका इस्तेमाल हो रहा है, ये आरोप के साथ मैं कहना चाहता हूं इसकी जांच होनी चाहिए और इसके दायरे में कोई भी संस्था आती है उसके खिलाफ कठोर से कठोर, बंद ही करना काफी नहीं है, कठोर से कठोर कार्रवाई करनी चाहिए, कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। क्योंकि बाहर से जो पैसा आ रहा है वो आतंकवाद, आतंकवादियों की मदद हो रही है, उससे देश के खिलाफ जो साजिशें हो रही हैं उस पैसे का वहां इस्तेमाल हो रहा है। ये मदरसों के नाम पर ये फंड आ रहे हैं और उसका इस्तेमाल भारत के खिलाफ हो रहा है। ये बहुत गलत है और ये कार्रवाई चलती रहेगी, इसको ये, ये रुकने वाली नहीं है कार्रवाई।
तो ये हमारे साथ मंत्री Anil Rajbhar जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि इंडिया गठबंधन कहीं भी जनता में स्वीकारता नहीं, वहीं मदरसों में जिस जिस तरह से विदेशी फंडिंग हुई है और जिस तरह से खुलासे हुए हैं, उसने कहा कि आगे भी इसी तरह के और भी खुलासे होंगे क्योंकि ये कहीं ना कहीं देश विरोधी गतिविधियों में ये फंडिंग शामिल है। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल चौहान के साथ अनुज कुमार, Bharat Express, लखनऊ।